Welcome back friends. तो कैसा रहा आज का दिन और आगे क्या लगता है उस बारे में हम आज बात करेंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करने से आपको सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मुझे विश्वास है जो लोग हमारे वीडियोस रेगुलरली देख रहे हैं उनको याद है कि हम पिछले एक दो वीडियोस में बता रहे हैं कि मार्केट में VOLATILITY देखने को मिल सकती है। हमारे स्टूडेंट्स जो रेगुलरली ये सीरीज़ देख रहे हैं उनका हमें मैसेज आता है कि सर आपका मार्केट के प्रति जो व्यू आप इस सीरीज़ में बताते हैं वो बहुत मदद करता है। तो Aapka Investments के सारे स्टूडेंट्स को मैं thank you कहना चाहता हूँ और ऐसे ही फुल ऑफ नॉलेज और क्वालिटी कंटेंट आपको हम ऐसे ही प्रोवाइड करते रहेंगे। तो coming back to the point, आज मार्केट में काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिला। हमने आपको राय दी थी कि अपनी पोजीशंस ओवरसाइज नहीं करनी है, तो अगर आपने हमारी बात सीरियसली ली थी तो आज के मुंह से आपने अपना कैपिटल सेव किया होगा। nifty आज हरे निशान में बंद हुई है और हमारे 17,200 के सपोर्ट लेवल के ऊपर क्लोजिंग भी दिया है, मगर इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि बाज़ार ऊपर जाने को है। nifty हमें 17,100 से 17,500 के बीच मूव करती हुई इन दिनों दिखाई दे सकती है। अगर 17,500 से एक सीधा मूव 17,800 की ओर देखने को मिलता है तो शायद कह पाएंगे कि बाइंग मजबूती से आ सकती है। तो फिलहाल के लिए कोई ग्राउंड कमिटमेंट या डिसीजन नहीं लेना है। कल आरबीआई की मीटिंग होने वाली है तो कल शायद और बड़े उतार चढ़ाव वाले मूव्स देखने को मिल सकते हैं। अगर आपने हमसे trading करना सीखा है तो हमारे सारे स्टूडेंट्स को अच्छे से पता है इस VOLATILITY के दौरान कैसे अपना पोर्टफोलियो मैनेज करके प्रॉफिट निकालना है। इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए ये उतार चढ़ाव अच्छा भी माना जाता है, बट हम बता दें कि आपके स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस भी उतने बढ़ जाते हैं। तो अगर आपने इस VOLATILITY से प्रॉफिट कमा भी लिया हो तो प्लीज़ ओवर कॉन्फिडेंट होके गलती मत करना। बाज़ार से लड़ने से कोई फ़ायदा नहीं होता। एक दो दिन शायद जीत जाओगे बट हमेशा नहीं जीतोगे। हमेशा जीतते रहने के लिए आपको एक सिस्टम और प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है। हमारे हिसाब से बाज़ार नहीं चलता, बल्कि हमें उसके हिसाब से चलना होता है। तो न्यूज़ देख के या दोस्तों की सुन के आप trading कर रहे हैं तो कृपया ऐसा ना करें। आप खुद हमारे कोर्सेज से ट्रेनिंग लेके अपनी गाड़ी खुद चलाना सीखिए। अगर लगातार लॉस कर रहे हैं और समझ नहीं आ रहा है कि कैसे आगे बढ़ें तो आप मुझसे सीधा कॉल पे बात भी कर सकते हैं, जिसके लिए आपको केवल eight four six zero nine zero nine zero three seven पर 9 से 7 के बीच कभी भी कॉल करके मुझसे या हितेश सर से वन टू वन बात करने की अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आज के दिन केवल ऑटो, मेटल, फार्मा और पीएसयू बैंक्स ही थे जिसने अच्छा खासा अपमूव दिया था। इसके अलावा बाकी सभी सेक्टर्स आज कमज़ोर रहे।
आज अदानी विलमार आईपीओ की लिस्टिंग हुई थी और करीब साढ़े सोलह परसेंट के गेन के साथ क्लोजिंग दिया है। टीवीएस मोटर्स का आज थर्ड क्वार्टर का रिजल्ट आया था, जिनमें उन्होंने इस क्वार्टर में दो सौ नवासी करोड़ रुपए का प्रॉफिट दिखाया है, नाइन परसेंट के ग्रोथ रेट के साथ। आज Vedant Fashion लिमिटेड का आईपीओ एप्लीकेशन का आखिरी दिन था और हम आपको बता दें Vedant Fashion IPO 1.73 टाइम सब्सक्राइब हुआ है। अगर आपने भी अप्लाई किया है तो 11 फरवरी को हमें इसका अलॉटमेंट स्टेटस देखने को मिल सकता है। कल के लिए हम आपको स्टॉक रिकमेंडेशंस नहीं देना चाहेंगे क्योंकि हमें आपकी चिंता है और हम ये नहीं चाहेंगे इस VOLATALITY में आपका कैपिटल लॉस हो। किसी दिन ट्रेड ना करना भी एक समझदारी वाला काम है। तो आई होप आपको काफ़ी नॉलेज मिल रहा होगा हमारी इस नई Stock Market Series से। बस ऐसे ही वीडियोस को रेगुलर देखते रहिए और हाँ, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है। आप और क्या जानना चाहते हैं उसके बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो कल मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। मुस्कुराते रहिए, सीखते रहिए। Good bye, take care.